विश्व कप में सारी टीमें लगभग अपना आधा मैच पूरा कर चुकी हैं अब बारी सेमे फाइनल में जगा बनाने की हैं जिसके लिए सभी टीमें बाकी बचे मैचों को जीतने की कोशिश में जुटी है पाकिसान ने साउथ अफरिका को हरा कर एक बार फिर से अपने लिए समभावनाएं तलाश ली हैं और भारत अब तक अपना कोई भी मैच नहीं हारा है उसके दावेदारी मस्बूत है सम्भावना ये भी है कि भारत और पाकिस्तान एक बार फिर से आमने सामने हो सकते हैं ये मुम्किन कैसे होगा ये भी समझे पाकिस्तान क्रिकेटीम के दक्षिन अफ्रिका के खिलाफ प्रदर्शन को देखते हुए लगता है ऐसे में उसका मुकाबला मैच पॉइंट्स में चौथे नमबर पर रहने वाली टीम से होगा इस समीकरण से अंक तालिका में चौथे नमबर पर होने की वज़़े से पाकिस्तान का एक नंबर पर रहने वाली टीम इंडिया से उसी मैंचेस्टर के मैदान पर सेमेफाइनल मकाबला हो सकता है जहां टीम इंडिया ने ग्रुप मैच में उसे पठखनी दी थी सेमि ALL में जगा बनाने के लिए पाकिस्तान को अपने बाकी बचे 3 मैच जीटने होंगे इसके अलावा उसे निउजिलेंड टीम के नतीजों पर भी निरभर होना होगा न्यूजिलेंड के फिलहाल 6 मैचों में 11 पॉइंट्स है और पाकिस्तान के 6 मैचों में 5 पॉइंट्स है पाकिस्तानी टीम अगर अपने 3 मैच जीत लेती है तो उसके 9 मैचों में 11 अंक हो जाएंगे ऐसे में न्यूजिलेंड को अपने अगरे 3 मैच हारने होंगे इसके बाद भी दोनों के बीच अंक बराबरी पर रहे तो मामला नेट रन रेट के आधार पर तैह होगा न्यूजिलेंड यदि पाकिस्तान, आस्ट्रेलिया और इंगलेंड से हार जाता है तो उसके 11 अंक रह जाएंगे दूसरी ओर 11 अंकों के साथ पाकिस्तान चौथे नंबर पर उसके बराबर पहुँच जाएगा लेकिन यदि पाकिस्तान को समी फाइनल में जगा बनानी है तो उसे अपने सारे मैच ना सर्फ जीतने होंगे बलकि बड़े अंतर से जीतने होंगे